घिनौने मंसूबों को कुचलना ज्यादा जरूरी है। क्या आज कोई ये चाहता है कि आतंकवाद के आगे घुटने टेक दिए जाएं? आतंकवाद इस देश को खेरू खेरू बिखेर दे, देश का विकास थम जाए, देश का अमन अमान पूरी तरह से बिगड़ जाए, यही आतंकवादी चाहता है, यही आतंकवादी चाहता है। जिन्होंने यह घिनौना अपराध किया था उसे घसीट के लाना चाहिए और एक ऐसी सजा देनी चाहिए, ऐसा सजा याफ्ता करना चाहिए कि पीढ़ी दर पीढ़ी it acts as a deterrent for generations. पीढ़ियां याद करें, ऐसी घिनौनी सजा देनी चाहिए। जिन्होंने इस चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी ली, जो मानते हैं कि उन्होंने ये किया, 1999 में कंधार में उनकी बेड़ियां किसने खोली थी, उन्हें किसने रिहा किया था, ये मैं पूछना चाहता हूं। वो किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? हमारी लड़ाई उनके साथ है। क्यों फौजी मरे, क्यों जवान मरे, क्यों बाप के कंधे के ऊपर दुनिया का सबसे बड़ा बोझ बेटे का जनाजा, 1700 इंसिडेंट क्यों बढ़े, परमानेंट सोल्यूशन क्यों ना हो? इनके साथ हम सबकी जंग है और मेरी भी है। लेकिन किसी गुरु के सिख की जंग किसी 2 साल के बच्चे, 5 साल के बच्चे, मजलूम महिला, बुजुर्ग के साथ नहीं हो सकती। क्या किसी गर्भवती महिला के पेट में पलता हुआ बच्चा किसी का दुश्मन हो सकता है? आप इन आतंकवादियों से लड़ाई लड़िए, उनके।